Hello dear student, welcome to PhysicsNama. आज के इस वीडियो में हम लोग Class 11 Physics का chapter work energy and power का topic notions of work and kinetic energy and the work energy theorem के बारे में स्टडी करेंगे। तो हम लोग आज के वीडियो में देखेंगे कि वर्क एंड काइनेटिक एनर्जी का मीनिंग क्या होता है और साथ में Work Energy Theorem के बारे में भी हम लोग समझेंगे। तो आइए आज का टॉपिक हम लोग स्टार्ट करते हैं। यह एक साइकिलिस्ट है जो अपने पैरों के मसल से साइकिल के पैडल पर फोर्स लगा रहा है। तो हम जानते हैं कि अगर किसी बॉडी पर फोर्स लगता है तो उसमें एक्सेलरेशन होता है और एक्सेलरेशन होता है तो उसका वेलोसिटी चेंज होता है। तो देखिए, इसने साइकिल के पैडल पर फोर्स लगाया अपने पैरों के मसल से और तो क्या हुआ कि साइकिल में एक्सेलरेशन हुआ और हम जानते हैं कि एक्सेलरेशन होता है तो उसका वेलोसिटी चेंज होता है और यह जो साइकिलिस्ट है वह स्ट्रेट लाइन में जा रहा है, यानी इसका जो मोशन है रेक्टिलिनियर मोशन है। तो हम इसके दो पोजीशन को कंसीडर करते हैं। जैसे अभी जिस पोजीशन पर है, यह जो पोजीशन है इसको हम लोग मान लेते हैं कि इनिशियल पोजीशन। जब इस पोजीशन पर था तो उस समय उसका वेलोसिटी u था और जब इस पोजीशन पर आया तो इसका वेलोसिटी हो गया v हो गया, क्योंकि इस पर फोर्स लग रहा था, इसने फोर्स लगाया था तो इसका वेलोसिटी चेंज हो गया। और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस जो है s है। तो हम लोगों ने स्ट्रेट लाइन मोशन में एक इक्वेशन पढ़ा था, v square minus u square equal to two A S. यहाँ पर v final velocity है, u initial velocity और a है एक्सेलरेशन और s है डिस्टेंस। तो हम इस इक्वेशन को दोनों साइड में, लेफ्ट और राइट साइड दोनों साइड में m by two से मल्टीप्लाई करेंगे। हम m by two से अगर दोनों साइड मल्टीप्लाई करेंगे तो इक्वेशन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो इसको हम लोगों ने m by two से दोनों साइड मल्टीप्लाई किया। तो अभी लेफ्ट साइड का इक्वेशन हो जाएगा half m v square minus half m u square equal to m A S. यहाँ पर जो इस इक्वेशन में जो टू ए एस है इसकी जगह यहाँ पर टू और टू कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर जो हो जाएगा एम ए एस हो जाएगा, एम ए एस हो जाएगा। तो अब हम न्यूटन के सेकेंड लॉ से जानते हैं कि F equal to M A होता है, तो हम एम ए की जगह एफ यहाँ पर पुटअप कर सकते हैं। तो हमारा इक्वेशन हो जाएगा half m v square minus half m u square equal to F S.
तो यह हमारा एक इक्वेशन हो गया। यह और यह इक्वेशन अगर कोई बॉडी रेक्टिलिनियर मोशन में जा रहा है, यानी स्ट्रेट लाइन में जा रहा है, तो उसके केस में यह एक इक्वेशन हो गया। यहाँ पर हाफ एम वी स्क्वायर को हम लोग काइनेटिक एनर्जी बोलेंगे। काइनेटिक एनर्जी एनर्जी से मीनिंग है कि अगर कोई बॉडी मोशन में है तो मोशन के कारण उसमें जो एनर्जी है उसको हम लोग काइनेटिक एनर्जी बोलेंगे। तो यहाँ पर हाफ एम वी स्क्वायर यानी we final velocity है, तो यह half M V square final energy हो गया, फाइनल काइनेटिक एनर्जी हो गया, और half M U square initial kinetic energy, और एफ एस हो जाएगा, वर्क हो जाएगा। तो उसी तरह हमें अगर या तो हमारा अभी जो हम लोगों ने एग्जाम्पल दिया वो एग्जाम्पल देखा, या स्ट्रेट लाइन मोशन का था, यानी जो साइकिलिस्ट है वह स्ट्रेट लाइन में मोशन कर रहा था, यानी उसका मोशन था रेक्टिलिनियर था। अगर कोई बॉडी थ्री डायमेंशन में मोशन कर रहा है तो उस केस में हम लोग जो जो डिस्टेंस है उसकी जगह हम लोग डिस्प्लेसमेंट लेंगे, और एक्सेलरेशन तो हमारा वेक्टर क्वांटिटी होता ही है। तो अब हमारा जो इक्वेशन हो जाएगा यह हो जाएगा इक्वेशन हमारा अभी यह चेंज हो जाएगा। ये अगर हम थ्री डायमेंशन मोशन लेते हैं तो वहाँ पर हमारे लिए वेक्टर इन्वॉल्व हो जाएगा। If a body moving in three dimension then imply vectors, तो V square minus U square equal to two A D हो जाएगा। और यहाँ पर ए और डी को हम लोगों ने वेक्टर से डिनोट किया है, उसके ऊपर एरो है तो यहाँ पर वेक्टर हो गया। अब इसमें भी हम लोग क्या करते हैं, एम बाई टू से दोनों तरफ इक्वेशन के दोनों तरफ ए, इको दोनों तरफ हम लोग एम बाई टू से मल्टीप्लाई करते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा half M V square minus half M U square equal हो जाएगा एम ए डी, और यह हो जाएगा M A D, M A की जगह हम लोग एफ पुटअप कर देंगे तो एफ डॉट डी। और तो यहाँ पर हम लोगों ने एफ डॉट डी क्यों लिया है, क्योंकि यह इससे हमें वर्क मालूम चलेगा, वर्क एफ और एफ डॉट डी से हमें वर्क मालूम चलेगा, ये एफ डॉट डी यानी अगर Dot product है, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का Dot product है तो उसको हम लोग वर्क बोलेंगे। और वर्क स्केलर क्वांटिटी होता है तो इसके लिए हम लोगों ने Dot product का यूज किया। अगर यह वेक्टर क्वांटिटी होता तो क्रॉस प्रोडक्ट का यूज होता, लेकिन वर्क स्केलर है तो हम एफ डॉट डी यहाँ पर यूज कर रहे हैं। तो हम क्या देख रहे हैं कि देख रहे हैं कि लेफ्ट साइड का जो इक्वेशन का जो लेफ्ट साइड है वह है half M V square minus half M U square, यानी final kinetic energy minus initial kinetic energy, ये इक्वल हो जा रहा है एफ डॉट डी यानी work done के, यानी जो work done है वह चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के इक्वल होता है। इसको हम लोग Work Energy Theorem बोलते हैं। यहाँ पर देखिए हाफ एम वी स्क्वायर हो गया फाइनल काइनेटिक एनर्जी, इसको हम लोग के एफ से डिनोट करेंगे काइनेटिक एनर्जी फाइनल, और हाफ एम यू स्क्वायर हो गया इनिशियल काइनेटिक एनर्जी, इसको के आई से डिनोट करेंगे काइनेटिक एनर्जी इनिशियल, और एफ डी हो गया work, F dot D work. यहाँ पर देख रहे हैं एफ डॉट डी दोनों वेक्टर क्वांटिटी है, एफ और डी इसका Dot product है work. The change in kinetic energy of particle is equal to the work done on it by the net force. तो अगर किसी बॉडी पर नेट फोर्स लग रहा है तो वह उस बॉडी का काइनेटिक एनर्जी को चेंज कर देगा। तो जितना चेंज होगा काइनेटिक एनर्जी वह उसके work done के इक्वल होगा। तो हम न्यूमेरिकल में अगर हमें work done निकालना है तो हम दो तरह से निकाल सकते हैं। एक तो अगर हमें फोर्स और डिस्प्लेसमेंट मालूम है तो उसका Dot product निकाल लेंगे, तो वह उससे भी हमें वर्क मालूम चल जाएगा, work done उस बॉडी पर कितना वर्क हुआ उस मालूम चल जाएगा। और दूसरा है अगर उस बॉडी का काइनेटिक एनर्जी चेंज हो रहा है तो जितना भी काइनेटिक एनर्जी चेंज हो रहा है, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, वह इक्वल होगा जो नेट फोर्स उस बॉडी पर जो लगा उसके कारण जो काइनेटिक एनर्जी चेंज हुआ उसके इक्वल होगा work done, यानी change in kinetic energy equal to work done. तो हम इसको ये यह जो इक्वेशन है इसको Work Energy Theorem बोलते हैं। और हाफ एम वी स्क्वायर इसको हम लोग kinetic energy, final kinetic energy और हाफ एम यू स्क्वायर इसको इनिशियल काइनेटिक एनर्जी और एफ डॉट डी को हम लोग work done कंसीडर करते हैं, ऐसा मानते हैं। तो यह जो काइनेटिक Energy Theorem हो गया K F minus K I equal to W, W यानी वर्क है। तो final kinetic energy minus initial kinetic energy equal to work done के इक्वल टू वर्क हो गया। तो आज का यह वीडियो समाप्त हुआ। Thanks for watching. अगर आपको यह पसंद है तो इसे लाइक करें, शेयर करें।